हेलो गाइज, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Yash Mathematics Pathshala में स्वागत करता हूं। और जो हमारा अभी सीरीज चल रहा है वो functions का चल रहा है, जिसका फर्स्ट वीडियो लेक्चर अपलोड हो गया है और second video lecture, first video lecture में मैंने कराया था functions क्या होता है और आज आपके लिए बताऊंगा टाइप ऑफ functions या काइंड ऑफ functions. ठीक है गाइज, तो बने रहिए मेरे साथ एंड तक और जो भी चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक का बटन भी दबा दें। ठीक है गाइज, और पास में जो घंटी का बटन आएगा उसको भी प्रेस कर लिए, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। गाइज एक बात और बताना चाहता हूं, मैंने tgt pgt के प्रीवियस ईयर के सॉल्व पेपर्स को अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दिया है, आप जाके उनको देख सकते हैं बहुत ही शॉर्ट ट्रिक के साथ विद इजी लैंग्वेज। तो गाइज मैं जो आपको अभी जो फंक्शन का चल रहा है वो टॉपिक समझाने के लिए सिर्फ थ्योरी समझा रहा हूँ और उससे रिलेटेड एक दो क्वेश्चंस करा रहा हूँ। ठीक है गाइज, जब पूरी थ्योरी कंप्लीट हो जाएगी तो ओनली क्वेश्चंस स्टार्ट होंगे इसके। ठीक है गाइज, अभी टॉपिक और टॉपिक को समझने के लिए उससे रिलेटेड दो या तीन क्वेश्चंस कराऊंगा हर टॉपिक से रिलेटेड। ठीक है गाइज, पहले थ्योरी पढ़ना है और सारी थ्योरी फिनिश होने के बाद इसके one by one questions start हो जाएंगे। ठीक है गाइज, फिर पूरी एक्सरसाइज कराऊंगा, एक्सरसाइज पर भी मैं पाँच छः वीडियो कम से कम बनाऊंगा। और जो functions है बहुत ही बड़ा टॉपिक है और इस functions पे कम से कम बीस से पच्चीस लेक्चर आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। ओके गाइज, तो बने रहिए मेरे साथ एंड तक और लाइक का बटन भी दबा दीजिएगा और जो नया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए guys, kind of function, guys कितने टाइप के functions होते हैं उनको पढ़ने के लिए हमें अच्छे से समझना पड़ेगा। तो पहले अगर बात करते हैं वन वन फंक्शन। ठीक है गाइज, वन वन फंक्शन क्या होता है? वन वन फंक्शन का एक दूसरा नाम भी है इंजेक्शन, शॉर्ट में बोलते हैं इंजेक्ट, Injective Functions भी इसका नाम होता है। तो गाइज क्या बोलते हैं, ए फंक्शन, ठीक है, ए फंक्शन, ए फंक्शन है गाइज एफ, जिसकी जो मैपिंग हो रही है वो ए टू बी पे हो रही है। ठीक है, और वो किसके द्वारा हो रही है, एफ के द्वारा हो रही है। Is said to be one one function or injection if different element of A have different image in B। मतलब ए के प्रत्येक एलिमेंट की, ए मतलब जो आपका डोमेन है और बी जो है गाइज कोडोमेन है। ठीक है, ए आपका ए है और ये बी है, अर्थात ए के प्रत्येक एलिमेंट की बी के प्रत्येक एलिमेंट बी के जो एलिमेंट के साथ अलग अलग इमेजेज होनी चाहिए। ठीक है, ए का कोई भी दो एलिमेंट एक पे नहीं होने चाहिए, नहीं तो वो मैनी वन हो जाएगा। हमें इधर के वन एलिमेंट की मैपिंग बी के सिंगल एलिमेंट के साथ ही होनी चाहिए। ठीक है गाइस, तो क्या लिखा है थ्योरी समझ लीजिए। Is said to be one one function or injection if different element of A, A के different element have different image in B, अर्थात A का प्रत्येक अलग डिफरेंट एलिमेंट B के डिफरेंट एलिमेंट के साथ ही इमेज फॉर्म करना चाहिए, तब वो फंक्शन वन वन हो जाएगा। अर्थात कोई भी सेम एलिमेंट एलिमेंट सेम ना हो तो फंक्शन की वैल्यू भी सेम ना हो। ठीक है गाइज, अगर एलिमेंट सेम है तो गाइज होता है क्या, अगर फंक्शन सेम लेके चलें और एलिमेंट इक्वल आ जाए तब हम बोलते हैं वो वन वन फंक्शन है। अगर हमारे एलिमेंट इक्वल लेके चलें, नॉट इक्वल हैं, तो फंक्शन भी इक्वल नहीं होने चाहिए, ये भी वन वन की कंडीशन है। ठीक है गाइज, अगर हम प्रूफ कैसे करते हैं, फंक्शन को वन वन लेके चलते हैं, ठीक है गाइज, इक्वल लेके चलते हैं और फंक्शन को इक्वल लेके चलना, एलिमेंट को इक्वल लेके आना है। अगर ये आ जाता तो वो वन वन फंक्शन हो जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे समझ लीजिएगा, लेट ए का ए से बी पे मैपिंग हो रही है एक फंक्शन, दूसरा फंक्शन है एक्स से वाई मतलब जी के द्वारा, two functions represented by the following diagrams, समझ लीजिएगा डायग्राम की हेल्प से। गाइस जब यहाँ पे देखिए ए का जो प्रत्येक एलिमेंट है वो बी के डिफरेंट एलिमेंट के साथ फॉर्म हुआ है, कोई भी ए का ऐसा एलिमेंट नहीं है जो बी के सेम एलिमेंट पे जाके मैप हुआ हो। और इसमें गाइस देख रहे हैं कि एक्स वन और एक्स थ्री एक एलिमेंट बाई टू पे मैप हुआ है, तो ये वाला हमारा वन वन फंक्शन नहीं होगा। और इसमें सारे एलिमेंट ए के डिफरेंट एलिमेंट बी के साथ इमेज फॉर्म कर रहे हैं, तो ये वन वन एलिमेंट हो जाएगा। ठीक गाइज, अब हम बात करते हैं इसके कि method to check the injective function, कैसे चेक करेंगे ये फंक्शन Injective है, Injective का मतलब वन वन है। तो सबसे पहले गाइज क्या करते हैं, दो फंक्शन हम ले लेंगे, एक्स और वाई मान लेंगे दो नंबर्स, और दोनों के फंक्शन इक्वल लेके चलेंगे, f x equal to f y. ठीक है गाइज, यहाँ पे थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा होगा, f x equal to f y लेके चलना है सेकेंड पॉइंट के लिए। ठीक है, और थर्ड में क्या करते हैं गाइज, अगर ये फंक्शन इक्वल लेके चल रहे हैं तो एलिमेंट इक्वल उनके आ जाए तो वो बोल देंगे फंक्शन क्या होगा, इंजेक्शन या वन वन होगा, अदरवाइज नॉट. ठीक है गाइज, तो देखिएगा एक दो क्वेश्चन भी करा देता हूँ मैं आपके लिए। जैसे एक और मेथड है गाइज इसको चेक करने का, if the function, if the function is given from the order pair, function कैसा ऑर्डर पेयर में है, if two order pair do not have the same second, मतलब कोई भी दो ऐसे ऑर्डर पेयर सेम नहीं है किसी दूसरे के लिए, तो वो फंक्शन क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा। नेक्स्ट अगला पॉइंट समझ लीजिए, इफ द ग्राफ, कोई भी ऐसा graph, if the graph of the function y equal to f x, y equal to f x का कोई भी graph is given and each line parallel to x axis, अगर हम पैरेलल लाइन कोई भी एक सपोज ये कर्व हमारा दिया था ये वाला, अगर हम पैरेलल लाइन के थ्रू मतलब एक्स एक्सिस के थ्रू कोई भी लाइन पैरेलल ड्रॉ करें, अगर वो उस कर्व को ओनली वन पॉइंट पे कट करती है, मैक्सिमम वन पॉइंट, ठीक है गाइस, तो वो हमारा वन वन होगा। जैसे ये हमारा जो कर्व दिया हुआ था एक्स एक्सिस के हमने पैरेलल लाइन ड्रॉ करी तो वो सिर्फ एक पॉइंट पे कट कर रही है, तो इसका मतलब ये वन वन फंक्शन हो जाएगा। ये एक लाइन थी y equal to x plus b और ये कर्व था एक्सपोनेंशियल ए की पावर एक्स। ठीक है गाइस, तो दोनों कैसे हैं, वन वन फंक्शन है। ठीक है गाइस, लाइन वन वन है और ए की पावर एक्स भी जो है वो वन वन फंक्शन है। If a function is either strictly increasing, अगर कोई भी function, if a function Either strictly increasing or strictly decreasing the whole domain, पूरे डोमेन के अंदर जो भी डोमेन है उस पूरे डोमेन के अंदर या तो function strictly increasing, strictly increasing का मतलब होता है गाइस लगातार बढ़ना, और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग का मतलब होता है लगातार घटना। तो वो क्या होगा, one one, otherwise it is many one, नहीं तो वो मैनी वन हो जाएगा। ठीक है गाइस, नेक्स्ट पॉइंट समझ लीजिए। अब हमें नंबर कैसे फाइंड कर रहे हैं कि वन वन कितने फंक्शंस बनेंगे, नंबर ऑफ वन वन फंक्शन, कितने वन वन फंक्शन या Injective Functions फॉर्म हो सकते हैं। तो गाइस देख लीजिएगा, अगर हमारे मान लिए ए, ए क्या होता है गाइस डोमेन, और बी क्या होता है कोडोमेन। तो गाइस अगर बी में हमारे एम एलिमेंट हैं और सॉरी ए में एम एलिमेंट है और बी में एन एलिमेंट है, तो गाइज क्या करते हैं, अगर हमारा एन ग्रेटर देन है, एन क्या है गाइज ग्रेटर देन है, तो क्या होता है एन पी एम, पी मतलब गाइज यहाँ पे परमुटेशन के लिए लेते हैं एन पी एम। अगर हमारा गाइज एन बड़ा हो जाए और एम छोटा हो जाए तो इसका मतलब हो जाएगा गाइज वहाँ पे कोई भी वन वन फंक्शन नहीं हो सकता। ठीक गाइज, तो हमारे बी के एलिमेंटों की संख्या ज़्यादा या इक्वल होनी चाहिए, बट ए के एलिमेंट मतलब डोमेन की संख्या ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। कोडोमेन की संख्या के या तो इक्वल होनी चाहिए या कोडोमेन ग्रेटर होना चाहिए। अगर कोडोमेन ग्रेटर या इक्वल है तो एन पी एम होगा, अगर कोडोमेन लेस हो गया तो वहाँ पे कोई भी वन वन फंक्शन नहीं होगा। तो गाइज उम्मीद करता हूँ आपको वन वन फंक्शन समझ आया होगा। अब गाइज बात करते हैं मैनी वन फंक्शन की। तो मैनी वन फंक्शन का मतलब क्या होता है गाइज, यहाँ पे ए के जो ए हमारा डोमेन है ना गाइज, उसको समझिएगा। अगर ए में किसी भी दो एलिमेंट की इमेज बी के सेम एक ही एलिमेंट पे आ जाए, मतलब जैसे हम बात करें ए के अंदर हमारे दो तीन चार पाँच एलिमेंट है, ठीक है गाइज, उनमें से किसी दो एलिमेंटों की एक ही इमेज बन जाए बी के अंदर तो वो मैनी वन हो जाएगा। अगर गाइज हम आपको फिगर से समझाने की कोशिश करें तो आप इस तरह से देख सकते हो गाइज, यहाँ पे ए वन जो हमारा जा रहा है वो बी वन पे जा रहा है, ए टू बी टू पे जा रहा है और ए फोर भी बी टू पे जा रहा है गाइज। यहाँ पे दो नंबर कौन कौन, ए टू और A four same number B पे फॉर्म हो रहे हैं, तो इसका मतलब ये मैनी वन हो जाएगा। और गाइज यहाँ पे देखो एक्स टू वाई फोर पे आ रहे हैं ये दोनों, और ये दोनों कहाँ जा रहे हैं, वाई टू पे जा रहे हैं, तो गाइज ये भी क्या हो जाएगा, मैनी वन फंक्शन हो जाएगा। ठीक है, अगर इसके लिए क्या बोलते हैं, अगर हमारे एलिमेंट जो हैं इक्वल नहीं है उसके बाद भी फंक्शन इक्वल आ जाए, देख रहे हैं गाइज यहाँ पे एलिमेंट कहाँ इक्वल है, एलिमेंट थ्री और फोर है और फंक्शन की वैल्यू वाई टू आ रही है। ठीक है जी, यहाँ पे देखो एलिमेंट अलग अलग है, एक्स वन एक्स टू, फिर भी फंक्शन की वैल्यू वाई फोर आ रही है। तो एलिमेंट ना इक्वल होते हुए भी फंक्शन इक्वल आ जाए तो वो हमारा क्या हो जाता है गाइज, मैनी वन हो जाता है। समझ रहे होगे।
If the function is given in the form of the set of ordered pair and second element of at least two order pairs, कम से कम दो ऑर्डर पेयर का सेकंड एलिमेंट सेम आ जाए तो वो क्या हो जाता है गाइज, मैनी वन। इससे मतलब पता चल जाता है कि पहला वाला जो एलिमेंट है और किसी एक दूसरे का भी जो एलिमेंट, जैसे गाइज करते हैं ऑर्डर पेयर मतलब इस तरह से, और आगे हमारा सी भी किस पे आ जाए, बी पे, तो इसका मतलब ए किस पे मैप कर रहा है, बी पे, और सी किस पे मैप कर रहा है, बी पे। अर्थात किसी दो एलिमेंट का जो सेकंड, ठीक है, at least two order pair in the same function, जो सेकंड एलिमेंट है अगर वो सेम हो गया किसी भी दो ऑर्डर पेयर का, तो उसका मतलब वो फंक्शन कैसा हो जाएगा गाइज, मैनी वन हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिएगा गाइज, अगर मैनी वन को एक और तरीका है, हम ग्राफ के द्वारा कैसे चेक करेंगे। All even function are many one, जितने भी इवन फंक्शन होते हैं गाइज वो कैसे होते हैं, मैनी वन होते हैं। और एक कंडीशन और समझ लीजिएगा गाइज, अगर हम इसको ग्राफ से चेक करें, if the graph y equal to f x is given and line parallel to x axis curve cut more than one point, अर्थात कोई भी कर्व अगर हम पैरेलल एक्स एक्सिस के लाइन ड्रॉ करते हैं, अगर वो कर्व को दो पॉइंट्स पे कट करती है गाइज, यहाँ पे देख लीजिएगा, तो गाइज ये हमारा कर्व है एक पैराबोला का, और इसको हमने एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन ड्रॉ करी तो एक और दो पॉइंटों पे कट कर रही, तो इसका मतलब ये गाइज कैसा हो गया, ये जो हमारा कर्व हो गया वो मैनी वन हो गया। ऐसे ही हमारा पे यहाँ पे देख लिए मोड फंक्शन है, एक इधर से जा रहा है, एक इधर से जा रहा है, अर्थात ये दो पॉइंट्स पे कट कर रहा है, तो ये भी फंक्शन मैनी वन फंक्शन हो जाएगा। गाइज ऑन टू फंक्शंस की बात करते हैं, ऑन टू के लिए बोलते हैं गाइज सर्जेक्शन, ऑन टू के लिए क्या बोलते हैं गाइज, सर्जेक्शन फंक्शन, या इसको शॉर्ट में सर्जेक्टिव भी बोलते हैं। ठीक है guys, if a function, if a function f A to V, मतलब A to V onto if each, अगर ए से बी पे कोई फंक्शन ऑन टू है तो उसके लिए कंडीशन है guys, if each element of V, मतलब बी के प्रति, बी के मतलब यहाँ पे जब भी बात करें तो आप उसको कोडोमेन समझने समझिएगा। अगर कोडोमेन के प्रत्येक एलिमेंट की प्री इमेज एग्जिस्ट कर रही है, अर्थात तो उसकी कोई ना कोई ए के अंदर इमेज जरूर है, तो वो फंक्शन ऑन टू हो जाएगा। ठीक है गाइज, देयरफॉर इसको मतलब हम बता दें, therefore if f inverse y belongs to A, अर्थात एफ इनवर्स जो वाई बन गया, पहले जो फंक्शन ए से बी पे जा रहे हो, कहाँ जा रहे हैं गाइज, ए से बी, तो उसे हम एफ वाई बोलते हैं। ठीक है गाइज, अब हम आ रहे हैं बी से ए पे, तो हम इसको क्या बोलेंगे, एफ इनवर्स वाई बोल देंगे। ठीक है गाइज, तो f inverse y belongs to A अगर कर रहा है एवरी वाई के लिए, for all y belongs to B, then the function is onto. In other word the range of f, the range of f equal to codomain, अर्थात जो रेंज है वो हमारी कोडोमेन के इक्वल हो जाए, तो गाइज उस केस में भी वो फंक्शन क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। गाइज यहाँ पे देखने की कोशिश करिए, यहाँ पे देखो इसकी प्री इमेज ये है, इसकी प्री इमेज ये है, इसकी प्री इमेज ये है। ठीक है, तो बी के प्रत्येक एलिमेंट की प्री इमेज एग्जिस्ट कर रही है ए के अंदर। यहाँ भी देख सकते हैं गाइज सबकी हर एलिमेंट की प्री इमेज एग्जिस्ट कर रही है, तो ये फंक्शन क्या हो जाएगा गाइज, ऑन टू होगा या नहीं होगा ये आपको चेक करना है। ठीक है गाइज, तो उम्मीद करते हैं जो फंक्शन है हमारा वो कैसे हो गया, ऑन टू हो गया। ठीक है गाइज, अगला इसको समझ लीजिएगा। अब number of onto functions कैसे फाइंड करते हैं गाइज, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Number of onto functions आपसे पूछे जाते हैं कि कितने होंगे। Guys if A and B are two sets having m and n, अर्थात ए में एम एलिमेंट है डोमेन में और कोडोमेन में एन एलिमेंट है रिस्पेक्टिवली, अर्थात जो एन है वो वन से बड़ा है और एम से छोटा या इक्वल है। तो guys number of onto जो functions होंगे ए टू बी पे माइनस वन की पावर एन माइनस आर और इनटू में एन सी आर होता है गाइज और इनटू आर की पावर एम हो जाता है। ठीक है गाइज, ये इसका फार्मूला है ऑन टू functions निकालने का। Polynomial function is onto, polynomial function is onto if degree of f is odd. अगर डिग्री ऑड है तो वो हमारा ऑन टू functions हो जाएगा। इफ ए सेट ए, समझ लीजिएगा गाइज फिर से, if a set, if a set has m element and B has two elements then the number of surjection defined on A to B। अगर A के अंदर m element है और B के अंदर टू एलिमेंट है तो सर्जेक्शन फंक्शन हो जाएंगे गाइस टू की power m minus two. Okay, next देख लीजिए गाइस हम इसकी वर्किंग कैसे करते हैं, कैसे चेक करते हैं कि ये फंक्शन Surjective होगा या नहीं होगा। Rule for check whether f x, f x to y, ठीक है, ऑन टू और not. Finding the range of function, पहले सबसे पहले हम रेंज ऑफ फंक्शन से चेक कर लेते हैं। ठीक है guys, if the range of the function is equal to the common codomain then it's ठीक है is onto, otherwise it is not. ठीक है, ऑन टू, ठीक है, वो कैसा हो जाएगा, इन टू हो जाएगा गाइज। अगर हमारी रेंज जो है को, ठीक है, कोडोमेन के इक्वल हो जाती है तो वो ऑन टू हो जाएगा, नहीं तो वो फंक्शन इन टू हो जाएगा। ठीक है गाइज, अब इन टू functions कैसे पता करना है गाइज, देख लीजिए, इन टू functions को भी देख लीजिए। इन टू functions गाइज ये हो जाता है, जैसे अब मैं बात करूं यहाँ पे देखो हमें क्या करना है, बी की प्री इमेज एग्जिस्ट करना है कहाँ पे गाइज, ए के अंदर। अब देखिए गाइज यहाँ पे हम अगर बात करें तो ये हमारा क्या है, फंक्शन ए टू बी पे हो रहा है, is an onto function if there exist an element B having no pre image in A, अर्थात हमारा कोई भी एक एलिमेंट ऐसा जरूर छूट जाना चाहिए बी के अंदर जिसकी कोई भी प्री इमेज एग्जिस्ट ना करे, जिसकी कोई भी प्री इमेज एग्जिस्ट ना करे, अर्थात कोडोमेन के अंदर एक ऐसा एलिमेंट जरूर होना चाहिए जिसकी ए में प्री इमेज एग्जिस्ट नहीं कर रही है, तो वो फंक्शन ऑन टू ना होके क्या हो जाएगा गाइज, इन टू हो जाएगा।
ओके गाइस, दोनों फंक्शंस में देख रहे हैं, यहाँ पे बी छूट गया और यहाँ पे बाई थ्री छूट गया, जिसकी कोई भी प्री इमेज एग्जिस्ट नहीं कर रही है। So it is onto into functions. Guys method कैसे निकालते हैं इनटू और ऑन टू फंक्शंस को हम कैसे पता करेंगे ये इनटू फंक्शन होगा या ऑन टू फंक्शन होगा। तो गाइज समझ लीजिए, हम सॉल्व करते हैं x f x equal to y के लिए, एफ एक्स को वाई मान लेते हैं। The taking function of y and g x is, उसको जी एक्स मान, कुछ भी मान लीजिए। Now g x is defined for each y codomain, मतलब जी वाई जो है वो प्रत्येक हमारा वाई कोडोमेन के नंबर्स के लिए हमारा डिफाइन होना चाहिए। तो g y belongs to codomain, then f x is onto and if and if any one of the above then requirement is not fulfilled, fx is into. अगर ऐसी कोई भी कंडीशन फुलफिल नहीं होती है तो वो फंक्शन हमारा इनटू हो जाएगा, अगर ये कंडीशन फुलफिल्ड हो जाती है तो वो फंक्शन ऑन टू हो जाएगा। अब गाइज अभी हम पता कर रहे हैं वन वन ऑन टू, अब फिर हम पढ़ेंगे मैनी वन ऑन टू। ठीक है गाइज, वन वन ऑन टू की अगर हम बात करें तो गाइज वन वन ऑन टू देख लीजिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मतलब प्रत्येक नंबर एक सिंगल नंबर पे मैप भी करेगा तो ये वन वन हो गया। अब गाइज जब यहाँ से ऑन टू कैसे होगा, देखिए बी के प्रत्येक एलिमेंट की प्री इमेज ए में एग्जिस्ट कर रही है तो इसका मतलब ये ऑन टू हो गया, तो वन वन भी हो गया और ऑन टू भी हो गया। अगर कोई function one one onto दोनों हो जाता है तो वो बाइजेक्शन कर जाता है। क्या बोलते हैं गाइज उसको, बाइजेक्शन। तो गाइज इंजेक्शन मतलब वन वन और सरजेक्शन मतलब ऑन टू और बाइजेक्शन मतलब वन वन ऑन टू दोनों। तो गाइज हमारा पहले ए के प्रत्येक एलिमेंट की बी के अंदर सिंगल इमेज होनी चाहिए और बी के प्रत्येक एलिमेंट की प्री इमेज एग्जिस्ट करनी चाहिए ए के अंदर, तो वो function one one onto दोनों हो जाता है और वन वन ऑन टू होने के साथ साथ में वो क्या हो जाएगा, बाइजेक्शन फंक्शन हो जाएगा। अर्थात वन वन ऑन टू दोनों की कंडीशन सेटिस्फाई करनी चाहिए। Guys number of one one onto functions कैसे निकालते हैं, ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। One one onto number of functions को फाइंड करना। If A and B are two finite set then A to B is bijection if A and B have the same number of element. जब दोनों में सेम नंबर ऑफ एलिमेंट होंगे तो जो संख्या होगी हमारी वन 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 टू फंक्शंस की वो फैक्टोरियल एन हो जाती है। क्या हो जाती है गाइज, फैक्टोरियल एन, जितने हमारे नंबर हैं उतने ही बन जाएगी। अब गाइज क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला जो क्वेश्चन दिया है हमारे लिए, the function f R to R, अर्थात डोमेन और कोडोमेन दोनों सेम हैं, real numbers is given by f x f equal to x cube minus one. कैसा होगा, वन वन फंक्शन होगा, ऑन टू फंक्शन होगा, बाइजेक्शन होगा, नाइदर वन वन और ऑन टू होगा। तो गाइज बहुत ही आसानी से समझ लेंगे इसको।
हम क्या करेंगे, f x equal to a, let x one और एक्स टू दो चीज़ें ले लीजिए। पहले क्या करते हैं गाइज, एफ वन तो वन के लिए एफ एक्स जो लिखा था वहाँ पे एक्स की जगह वन लगा दिया। दूसरा फंक्शन टू में बनाना तो जहाँ पे टू लिखा एक्स लिखा था वहाँ पे टू कर दिया। अब गाइज हमारा काम क्या होता है, वन वन करने के लिए हम फंक्शन इक्वल करेंगे, तो हमने फंक्शन दोनों के इक्वल कर दिए। अब दोनों की value x one cube minus one, x two cube minus one, दोनों को इक्वल कर लिया गाइज, वन से वन कट जाएगा। अब आ जाएगा x one cube equal to x two cube, तो x one equal to x two आ जाएगा। अब गाइज हमारे फंक्शन इक्वल ले, लेके चले थे, एलिमेंट इक्वल आ गए, तो इसका मतलब फंक्शन वन वन हो गया। अब गाइज ऑन टू कैसे हो जाएगा, पहला वाला भी रियल नंबर्स है, दूसरा भी रियल नंबर्स है, अर्थात आर ओवर आर ये फंक्शन हमारा ऑन टू हो जाएगा। तो वन वन ऑन टू दोनों हो गया, तो इसका मतलब फंक्शन कैसा हो जाएगा, बाइजेक्टिव हो जाएगा। देखिएगा गाइज अगला एग्जाम्पल, ए भी हमारा are to are दे रखा है, डिफाइन करना है, ये तीन नंबर्स हैं गाइज हमारे पास। अब गाइज एक चीज़ समझने की कोशिश करिए, ये फंक्शन वन वन होगा बट not onto होगा, onto but not one one, both one one and onto, neither one one nor onto. अब गाइज मैं इसकी अगर बात करूं, ये फंक्शन हमारा x इक्वल टू वन पर भी जीरो हो रहा है, x इक्वल टू टू पर भी जीरो हो रहा है, अर्थात x इक्वल टू थ्री पर भी जीरो हो रहा है, अर्थात x equal to one two three, one two three तीनों पे सेम वैल्यू दे रहा है, क्या दे रहा है गाइज, जीरो, तो वन वन तो हो ही नहीं सकता, तो क्या हो जाएगा गाइज, मैनी वन हो जाएगा। तो गाइज क्या हो जाएगा, फंक्शन मैनी वन हो जाएगा। बट ऑन टू इसलिए हो जाएगा गाइज क्योंकि ऑन टू क्यों हो जाएगा, क्योंकि are to over are दे रखा है, माइनस इनफाइनाइट कामा इनफाइनाइट इसमें भी होगा और डोमेन में, और माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट को डोमेन में भी हो जाएगा, अर्थात ये फंक्शन ऑन टू होगा बट नॉट वन वन होगा। ऑप्शन नंबर इसका भी करेक्ट हो जाएगा, onto but not one one. Next question देख लीजिएगा गाइज, इलस्ट्रेशन थर्ड लिखा है a set A has three element, मतलब एक जो सेट है उसमें तीन एलिमेंट हैं और एक जो सेट बी है उसमें चार एलिमेंट है। अब गाइस देखिए कोडोमेन ग्रेटर हो रहा है और डोमेन छोटा है थ्री, तो हमारे लिए फार्मूला था एन पी एम, और यहाँ पे जो फार्मूला हो जाएगा वो फोर पी थ्री हो जाएगा, और फोर पी थ्री का मतलब हो जाएगा गाइस फैक्टोरियल फोर, और फैक्टोरियल फोर होता है गाइस ट्वेंटी फोर, तो आंसर भी ट्वेंटी फोर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। Next question illustration 5, the let the function f r to r is defined by fx is equal to 2x plus sin x और where x belongs to real number। क्या होगा, वन वन होगा, ऑन टू होगा, ठीक है, वन वन टू वन, ठीक है, but not onto, one onto but not one one, neither one one nor onto, कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई होगी। तो गाइस सोल्यूशन के लिए अभी आपने देखा था अगर कोई फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग या स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग होता है तो वन वन हो जाता है, ठीक है। तो इसको देख लेते हैं गाइस कैसे करेंगे।
सिंपली यहाँ पे गाइस क्या दे रखा है, हमें दे रखा है एफ डैश एक्स, इसका एक बार डेरिवेटिव कर लेंगे। जो फंक्शन दे रखा था, फंक्शन हमें दे रखा था two x equal to plus sine x, तो इसका जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे टू एक्स का एक्स हो जाएगा, साइन एक्स का कितना हो जाएगा कॉस एक्स। और ये जो फंक्शन है गाइस टू और कॉस जो देता है माइनस वन से वन के बीच में वैल्यू देगा, तो ये ग्रेटर देन जीरो आ रहा है, इसका मतलब ये फंक्शन स्ट्रिक्टली मोनोटोनिक इंक्रीजिंग है और strictly monotonic increasing function one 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 two होता है। ये कंडीशन अभी आपने थ्योरी में पढ़ी थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ए नंबर क्या दे रखा है गाइस, बाइजेक्शन। बाइजेक्शन का मतलब होता है वन वन ऑन टू दोनों, और वन वन ऑन टू जब ही होगा जब डोमेन और कोडोमेन में नंबर ऑफ एलिमेंट क्या होंगे गाइस, सेम होंगे, और नंबर ऑफ एलिमेंट सेम होंगे अर्थात टेन है, तो उसके लिए मैंने फार्मूला बताया था factorial ten number of one one onto functions की मैपिंग होती है, फैक्टोरियल टेन इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा गाइज। तो गाइज ये वीडियो में यहीं पे समाप्त करते हैं, आगे की जो वीडियो नहीं आएगी उसमें हम आपको कराएंगे क्लासिफिकेशन ऑफ फंक्शंस। अभी जो मैंने कराया था आपको टाइप ऑफ फंक्शंस कराया था। तो गाइज वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक का बटन भी दबा दें, ठीक है। So thank you, thank you for watching this video.